नमस्कार जिमसी नियूज अपडेट्स में आपका स्वागत है मैं हूँ अश्विन 40 वरस के अपने सफर में नोईडा ने उद्ध्योग के शेत्र में कई एहम मुकाम हासिल किये हैं आज दुनिया के अध्योगिक नक्षे पर नोईडा का नाम सुनेरे अक्षरों में दर्ज है और राष्टिय राजधानी छेत्र यानि दिल्ली NCR में नोईडा की अलग पैचान बन चुकी है ये जो तमाम बड़ी-बड़ी कम्पनियों के विशाल परिसर आप देख रहे हैं आध्योगिक प्लांट जो आपको नजर आ रहे हैं ये सब नोईडा के विकास की कहानी कहते हैं दरासल आज से 40 साल पहले जब नोईडा यानि नवीन ओकला विकास प्राधिकरण का गठन हुआ तब ही ये तै कर लिया गया था कि इस पूरे इलाके को उत्तर प्रदेश के और योगों के लिए एक एहम ठिकाने के तोथ पर दि आपित किया और कैसे अब यहां 6,000 से भी जादा मैनुफैक्टरिंग यूनिट्स काम कर रही हैं नोईडा में चल रही तमाम कंपनियों ने जहां करीब एक लाग से जादा लोगों को रोज़गार दिया है वहीं यहां से दुनिया के तकरीबन हर देशों में व्यापार और निर्यात के तमाम राष्टे खुले हैं आज हर कंपनी चाहती है कि नोईडा में उसे जगा मिल जाए और वह यहां अपना व्यापार बढ़ा सके 203 वर किलोमेटर में फैले नोईडा में IT और मैनुफेक्टरिंग के छेत्र में देश की नामी कंपनियां मौजूद हैं जिनमें HCL, Tech Mahindra, Adobe और RR Apparel जैसी कंपनियां भी मौजूद हैं आकि तमाम कंपनियों के लिए सबसे पसंदिता जगा नोईडा क्यों है जाहिर है सफर अभी लंबा है जब 40 सालों में नोईडा उद्योगों के लिए एक बेहतरीन ठिकाना बन गया और इसकी जरूरतों को देखते हुए इसका विस्तार करके ग्रेटर नोईडा को विक्सित करना पड़ा इससे तरह है कि आने वाले वक्त में नोईडा और रेटर नोईडा इससे भी कई बेहतर तरीके से विक्सित होंगे और अगले मास्टर प्लान तक दुनिया के बेहतरीन ओद्योगिक सहरों में सुमार किये जा सकेंगे नोईडा ने बीते 40 बर्सों में विभिन शेत्रों में तरक्की की है परन्तु अब हम उस शेत्र की बात कर रहे हैं जो किसी भी देश या शहर को बनाने के लिए सबसे महत्पूर होता है नोईडा आधुनिक शिक्षा का एक बड़ा हब बन गया है पेशे एक रिपोर्ट देश भर के तमाम छात्र अच्छे और उचल भविश्य के लिए यहां आती हैं छात्रों की भीड को देखते हुए यहां की शिक्षा के इसतर का अंदाजा लगाया जा सकता है शिक्षा इसतर की बात अलग रखी जाए तो इसके अलावा इन इंस्टिउशन्स का बुन्यादी धाचा भी युवाव के आकर्शन का केंत्र बना हुआ है बैतर शिक्षा के लिए नौइडा में अच्छे कॉलेज एवं इंस्टिउशन्स की भरमार है जिनमें एमिटी, जैपुरिया, गलगोटिया एवं शार्दा जैसी बड़ी युनिवरस्टी के साथ-साथ शिवनादर, एक्यूरेट, आफ्ट एवं पर्ल युनिवरस्टी जैसे निजे संस्थान भी शामिल है साथ ही यहां बच्चों की शिक्षा के लिए भी डीपीएस, वनस्थली, डीएवी, जैपुरिया, एपीजे, एवं एमिटी पब्लिक स्कूल जैसे नामी गिरामी स्कूल है नौईडा एक आईटी हब की तरह भी विक्सित हो चुका है और आने वाले वक्त में कई और अंतरास्टी इस्तर के संस्थान यहां नजर आने वाली है कई गाओं के हिस्सों को मिला कर एक खुपसर शहर के तौर पर विक्सित किया नौईडा आज आधूनिक जीवन शहली का परिचायक बन चुका है यहां मौजूद बड़े बड़े विशाल मॉल्स नौईडा के विकास को दर्शाते हैं और यहां आकर आप विदेशी शहरों की भी जलक साफ देख सकते हैं भारत में भले ही मॉल्स का कल्चर 2001 से सुरू हुआ हो लेकिन नौईडा आज अपने इन मॉल्स की वज़े से जादा जाना पैचाना चाता है नौईडा में शौपिंग हो या मनुरंजन दोनों ही यहां के मॉल्स में गए बिना अधूरा है यहां के खुच्चूरत और भव्वे मॉल्स दिल्ली एन्सियार में अपनी खास पैचान बना चुके हैं यहां Great India Place यानि G.I.P. हो या हाली बना D.L.F. Mall of India यह मॉल्स मॉड़ा की चमक को पूरे एन्सियार में बिखेर रहे हैं G.I.P. जहां अपनी विशालता, भववेता और सुन्दरता के लिए मशूर है वहीं D.L.F. Mall of India देश का सबसे बड़ा मॉल बनने की ओर अग्रसर है इन मॉल्स में बड़े-बड़े सितारों का आना जाना लगातार लगा रहता है इन मॉल्स में हर उम्र के लोगों की सुदाओं का पूरा ध्यान रखा जाता है बच्चों के लिए तो World of Wonders जैसी तमाम मनुरंजन की जगे हैं खाने पीने के बेतरीन और हर रेंज के स्टॉल्स उपलब्द हैं और खासकर युवाओं के लिए नॉड़ा एक बेतरीन ठिकाना बन चुका है जिमसी न्यूज अपडेट्स में फिलाल के लिए इतना ही अगले हफते हम फिर मिलेंगे कुछ नई खबरों के साथ तब तक के लिए नमस्कार